तो आप बताएं बना क्या रहे हैं आज?
आज हम बना रहे हैं एक तो सबसे पहले आ, हम बनाएंगे यहाँ पर चिकन जलफ्रेजी बना रहे हैं और फिर नूडल्स बना रहे हैं नोर के अल्फ्रेडो सॉस के अंदर और तीसरी तरफ हम करशी का जो है ना एक स्मूदी बना रहे हैं।
ठीक है, वेरी नाइस। हमारी डॉक्टर खुश हुई।
मगर इन सबसे पहले मुझे हैंड वॉश करना है और अगेन हैंड वॉश के लिए आपको पता है रमज़ान अगर आपने महफूज करना है या अपना दिन महफूज करना है तो आपने लाइफ बॉय हैंड वॉश से हाथ धोना है, ठीक है।
वेरी नाइस, प्लीज।
और हैंड वॉश करने का जिस तरह से आपको मालूम ही है कि एक बच्चे का अगर पहला रोज़ा होता है और तो उसकी आ, आ, रोज़ा खुशाई की खुशियों में अगर उसने शामिल होना है तो उसका सेहतमंद और सही रहना ज़रूरी है।
ठीक है, हाँ किसकी है? अच्छा हाँ, अभी डॉक्टर साहब कह रही थी ना कि 18 साल की उम्र तक आती है अकलदार, तो अभी मेरा रोज़ा खुशाई भी हो सकता है ट्रांसमिशन में।
तो तो उसके लिए आपको जो है ना रोज़ा खुशाई की खुशियों को महफूज करना है तो आपने हैंड वॉश जो है ना हमेशा लाइफ बॉय से करना है।
हाँ हाँ, हैंड वॉश क्या, मैं हैंड वॉश करके पढ़ूंगी पीछे, आप फिक्र ही ना करें।
क्या बात।
मुझे एक सवाल आ रहा है अभी, अभी इन्होंने बताया खाने के जो बारे में सवाल आया डॉक्टर ये कि चबा के खाना, देखिए सुन्नत है हमें मालूम है, चबा के खाना मेडिकली एज स्पेशलिस्ट जो आप लोग आए हैं यहाँ पर, दांतों के लिए कितना अच्छा है जब आप चबा चबा के करते हैं तो क्या आपके दांत कमजोर होते हैं, आपके दांत और मजबूत होते हैं?
तो
तो
डॉक्टर साहब।
बिल्कुल, बिल्कुल, आपके दाँत जितना आप यूज़ करेंगे, इस्तेमाल करेंगे, मज़बूत होंगे और जितना आप सॉफ्ट डाइट लेंगे, उससे आपके दाँत कमज़ोर होंगे क्योंकि आपकी जो पेरियोडोंटल आपके मसूड़े जो हैं, वो उसके लिए ज़रूरी है कि आप हार्ड डाइट भी लें, जैसे एप्पल होता है, इसको खाएँ तो बिल्कुल सामने से तोड़ के खाएँ।
हाँ, ओ वो एक्सरसाइज हो, एप्पल होता है, बिल्कुल बिल्कुल, बेर खाते हैं हम लोग।
वो आजकल बच्चों के साथ मसला ये है कि वो काट के माएँ दे रही होती हैं उनको, वो खुद से नहीं खा रहे होते क्योंकि ये जो आपने बात की थी टेढ़े दांत, तो उससे ये दांतों के जो प्रॉब्लम्स हैं वो सॉल्व हो सकते हैं बहुत।
ओ वाह, यानी कि आप कहीं जा रही हो, सर हम लोग तो अभी गए थे अप नॉर्थ गए थे, तो वहां पर दरख्तों पे लगे हुए थे एप्पल, हमने एप्पल तोड़ा, हम तो गांव के लोग हैं भाई, हमने यूं यूं साफ किया आस्तीन से, हमने कट करके खा लिया।
हाँ। बस वो कहते हैं ना कि one apple a day keep the dentist away.
नहीं डेंटिस्ट अवे नहीं, नहीं यार नहीं, एक सेकंड बता दें, ये ये डेंटिस्ट मुझसे अवे नहीं हो सकता।
No. नहीं, नहीं, नहीं। <laughs> नहीं, मतलब कहने का ये है कि जो हम लोगों ने ये आजकल हमारी हैबिट्स है ना खाना खाने की, सॉफ्ट चीज़ें खाने से, उससे दांत हमारे वीक हो रहे हैं, बच्चों के भी वीक हो रहे हैं।
ठीक है, बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। आप दोनों के आने का बेहद बेहद शुक्रिया, वक्त निकाले, बहुत अच्छा लगा आप दोनों आए और टाइम निकाला आपने।
बहुत शुक्रिया आपका भी।
आ, आ, अपना रजाल पे आपकी तरफ मैं आती हूँ, बस यहाँ पे मोहम्मद अहमद साहब की आवाज़ में खूबसूरत सा कलाम सुन लेते हैं। आए हुए हैं बहुत दूर से, हमारे बहुत पुराने आ, साथियों में से हैं, आपके सामने हुजूर की शान में गुलदस्ता पेश। सर्फ एक्सेल प्रेजेंट्स Baran e Rehmat powered by Dalda All Plus Lifebuoy और करशी। यहाँ पर हम शेफ जलाल के साथ मौजूद हैं। यहाँ पे मज़ेदार सा कुछ खाना बनने जा रहा है आज। तो भाईजान क्या सीन है?
अच्छा आ, सीन ये है कि हमने आ, डालडा जहाँ ममता वहाँ डालडा, ठीक है, कुकिंग ऑयल हम जितने भी खाने बनाते हैं सबके अंदर ही ऑयल यूज़ हो रहा होता है। तो यहाँ पर हमने डालडा कुकिंग ऑयल ऐड किया। अगेन क्वालिटी में कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करता because के अस्सी सालों से माओ का भरोसा ये जीता आया है, ठीक है जी। तो यहाँ पर हमने ऐड करके ऑयल चिकन को गार्लिक और जिंजर के साथ अच्छी तरह से कुक कर लिया, जिसके अंदर हम चिकन जलफ्रेजी बना रहे हैं, ठीक है जी।
हम्म
तो वेजिटेबल्स के अंदर इधर carrot, tomato, onion and green chilli, गाजर, टमाटर, प्याज, हरी मिर्चें और शिमला मिर्च हम इसमें इस्तेमाल करें।
हम्म
सॉस के अंदर इसमें चिली सॉस है, चिली गार्लिक सॉस है, सोया सॉस, विनीगर, हल्दी पाउडर, लाल कुटी हुई मिर्च, लाल मिर्च का पाउडर, धनिया कुटा हुआ और पेपरिका पाउडर थोड़ा सा ऐड करेंगे और काली मिर्च थोड़ा सा ऐड करेंगे, ठीक है।
हम्म वाह क्या बात है, क्या बात है।
दूसरी तरफ जो नूडल्स बना रहे हैं, नूडल्स बेसिकली नोर के नूडल्स बना रहे हैं और नोर की जो है ये स्पाइस अल्फ्रेडो सॉस के अंदर, ठीक है जी।
ओ ओ अच्छा,
जो ये नोर की अपनी रेसिपी है। अच्छा, इसमें है क्या बेसिकली वाइट सॉस बनेगा।
हाँ।
White sauce is basically based mother sauces में से आती है।
हम्म
मदर सॉसेस में वाइट सॉस है जिसमें बाशमल सॉस कहते हैं, फिर उसके बाद टमाटो सॉस कॉन्गोसी है, फिर बोलोनीज है मीट सॉस, फिर उसके बाद हॉलैंडेज है, बर्नेस है एंड ब्राउन सॉस है, ठीक है जी।
हाँ ओके।
तो ये पाँच से छः सॉसेज जो मदर सॉसेस के अंदर आते हैं, बट इसमें से जो वाइट सॉस जो यूज़ हो रहा है वो बेशमल सॉस आपका अल्फ्रेडो बनाने के लिए इन्होंने यूज़ किया, जिसके अंदर दूध, फ्लावर, बेलीफ, अनियन, क्लोव और सॉल्ट पेपर।
इतना सारा सबक कैसे याद रखूंगी मैं एक दिन में?
अच्छा, इसको फिर रिपीट में देख लीजिएगा।
हाँ, लेकिन आप हैं ना, अल्लाह का शुक्र, अल्लाह ने आपको अता किया हुआ है, हमें हमें
हाँ तो, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, नोर के अब ये नूडल्स हमने बॉईल करके रख दिए, ठीक है जी।
कर लिए,
तो इसके स्पाइसेस जो है पैकेट के अंदर से इस तरह से मिलेंगे, ठीक है।
ठीक है, ओके
और ये नूडल्स हैं, ठीक है, चटपटा, इसके नूडल्स हमने निकाल के बॉईल करके रख दिए।
ओके ठीक है, बिल्कुल सही है।
और अब हम इसकी कुकिंग के अंदर क्या करेंगे, यहाँ पर वाइट सॉस पहले बना लेंगे और फिर जब अल्फ्रेडो इसके अंदर मिक्स करेंगे नूडल्स तो हमने ये फिर आ, इस मसाला ऊपर से चटपटा करने के लिए ऐड कर देना।
मसाला डालना है इसमें। अरे वाह वाह वाह, और फिर आप उसको नूडल्स मिक्स करेंगे। आप मुझे बुलाते रहिएगा, साथ साथ बनाते रहिएगा।
बिल्कुल डन, मैं आपको बताता हूँ।
प्रोग्राम में आगे चलते हैं ख़वातीन हज़रात, और आप हमारे साथ बराह रास्त इस वक्त मौजूद हैं। बारान रहमत आज नेटवर्क पर आपके फेवरेट जो भी सेगमेंट्स हैं आप जाकर Urduflix पर देख सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से, और आप कुछ भी मिस कर जाएं तो आपसे Urduflix पर मिस नहीं होगा। प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। नशरियात में हमारे भाई अल्लामा जवाद आब्दी साहब मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम, शिरकत का बेहद शुक्रिया।
वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह।
आप जब नहीं होते आपकी बेहद कमी महसूस होती है। कल भी हमने आपको बहुत याद किया। आप खैरियत हैं?
जज़ाकल्लाह, अल्लाह का शुक्र एहसान।
ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। जवाद भाई, एक ऐसा टॉपिक है जिससे मैं पर्सनली बहुत मुझे पसंद है इसके बारे में बात करना। कहीं ना कहीं मेरी भी सीख है, ऑफ कोर्स मेरी सीख है, लेकिन ज़िंदगी में मैंने बहुत सीखा इस टॉपिक से। आपकी इजाज़त के साथ
बिस्मिल्लाह।
मैंने एक जगह पढ़ा है कि तकब्बुर शोहरत का हो या दौलत का, ताकत का हो या इल्म का, हुस्न का हो या हस्बो नसब का हो, हत्ता के तकवा का ही क्यों ना हो, इंसान को रुसवा करके ही छोड़ता है। इसी बारे में हम जानेंगे कि या अल्लाह मेरे अंदर कितने किस्म के तकवा जन्म ले सकते हैं या ऑलरेडी जन्म ले चुके होंगे। जी।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, जहाँ पर हमारे जिस्म के साथ कुछ बीमारियाँ लगी हुई ना, वहाँ कुछ रूह की भी बीमारियाँ हैं।
सुभान अल्लाह।
और रूह की बीमारियों में से सबसे मोहलिक बीमारी जिसे मैं कह सकता हूँ वो तकब्बुर है।
अल्लाह।
हदीस में कि अक़बहुल खुल्क़ अत-तकब्बुर, सबसे क़बीह तरीन जो अखलाक और अखलाक की बुराई है वो तकब्बुर करना है। आप देखें अल्लाह सुब्हानहू व तआला के जो निन्यानवे नाम हम पढ़ते हैं, पहली बात तो ये कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला के सिर्फ निन्यानवे सिफाती नाम नहीं, उसके नाम बहुत हैं।
हम्म, बहुत।
ये निन्यानवे हमें एक हसर करके अदद में बताएगा। उसमें एक नाम आप पढ़ते हैं अल-मुतकब्बिरो, उसका तर्जुमा यही है तकब्बुर करने वाला।
बिल्कुल ऐसा ही,
तकब्बुर का लफ्ज़ निकला है किब्र से, बढ़ाई से, किबरियाई, अकबर होना।
बड़ाई, किबराई, बिल्कुल।
उलमा फरमाते हैं तकब्बुर की सिफत अल्लाह में हो तो उसकी अच्छाई है, बंदों में हो तो बुराई है।
अल्लाह अल्लाह, सुभान अल्लाह जावेद भाई, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह,
उसका देखें नाम है अल-मुतकब्बिर, उसे ज़ेब देता है तकब्बुर करना।
सुभान अल्लाह।
हदीस में आया कि अकबहुल खुल्क़ अत-तकब्बुर, सबसे बुरी बुराई जो है तकब्बुर है। एक रिवायत में आया कि इय्याक वल किब्र, तकब्बुर करने से बचो, फ़इन्नहु मासियतुर रहमान व हमलतुश शैतान, शैतान का हमला है और रहमान की मासियत है।
हम्म हम्म अल्लाह
एक रिवायत में यह आया कि मन बरिया मिनल किब्र नाला अल करामत, जो तकब्बुर से बचता है वो बुजुर्गी को पहुंच जाता है। आप देख लीजिए झुकने वाले होंगे वो हमेशा बड़े मिलेंगे।
अल्लाह अल्लाह अल्लाह,
और ये जुमला भी उलमा ये बताते हैं कि आप देखें कि जिस पेड़ पे फल ज़्यादा होते हैं उसका झुकाव ज़्यादा होता है, जिस पेड़ पे फल होते हैं वो झुकता है।
आए हाय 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 हाय, सुभान अल्लाह।
तो अगर आपके पास इल्म है, मनसब है तो आप झुकें। तो हदीस में तो ये मौजूद है कि तकब्बुर करना इंसान को ज़ेबा ही नहीं देता।
ज़ेबा ही नहीं देता,
तकब्बुर की जो अपोजिट एक सिफत है वो है खाजे हो जाना, झुक जाना।
झुक जाए।
मौला अली फरमाते हैं कि अजिबत ले इब्ने आदम, मौला अली फरमाते हैं आदम की औलाद के लिए ताज्जुब है, अव्वलहु नुत्फतुन व आखिरुहु जीफा, इसकी इब्तिदा भी नजासत थी और जब ये मर कर जा रहा है तो भी मुर्दार है, नजिस हो चुका है, इसलिए मैयत को गुस्ल दिया जाता है।
अल्लाह अल्लाह
इंसान का तकब्बुर करना बनता कैसे? आया तब भी नजिस, बच्चा पैदा हुआ गुस्ल करना पड़ेगा, जा रहा है तो नजिस।
अल्लाह
फिर फरमाया वकामा बैनहुमा विआन लिल गाइत। अब हदीस है, तर्जुमा करूंगा, इसकी दरमियानी ज़िंदगी ऐसी कि गोया ये अपना फुजला अपने साथ लिए फिर रहा है।
अल्लाह, उफ,
दरमियानी ज़िंदगी में नजिस है, अब आप आप लगाए इसके बाद इंसान तकब्बुर कैसे कर सकता है?
उफ अल्लाह जवाद भाई, उफ अल्लाह अल्लाह अल्लाह
एक हदीस मौलाना ने फरमाया ताज्जुब है आदम की औलाद पर कि चर्बी से देखती है, हड्डी से सूंघती है और तकब्बुर किस बात पे करती है और ज़ुबान गोश्त के लोथड़े से बोलती है। एक हदीस में आया आदम की औलाद तकब्बुर किस पे करती है? इसकी सबसे अच्छी जो लिबास है रेशम, वो एक कीड़े का थूक है, और इसकी सबसे अच्छी ग़िज़ा शहद, वो एक मक्खी का फुजला है जो वो निकालती है तो शहद बनता है।
अल्लाह अल्लाह अकबर, उफ
तो तकब्बुर किस पे करता है इंसान? तो बड़ाई अल्लाह सुब्हानहू व तआला को ज़ेब है।
उफ
अल्लाह वाले जो अल्लाह के अंबिया हैं, आइम्मा अहले बैत हैं, उनको हक था कि बड़ाई जताते, लेकिन उन्होंने कभी बड़ाई न जताई।
या अल्लाह,
रसूल अल्लाह से ज़्यादा कायनात में हकदार कौन था? लेकिन हमेशा आप छोटों के साथ खाजे रहे, बड़ों का अदब फरमाते थे, हत्ता कि जानी दुश्मनों के साथ भी हुस्न सलूक से पेश आते थे। तो हमें रमज़ान मुबारक का पैगाम यही है कि तकब्बुर से बचें। हदीस में यह कि जो तकब्बुर करता है ना, उसके अंदर अंदर उजुब पैदा होता है। उजुब कहते हैं जैसे मैं पैदा हो जाना, अपनी खुशामद, अपने आप से सेल्फ सेटिस्फिकेशन पैदा होती जा रही है, बस मैं अच्छा हूँ, मैं अच्छा हूँ।
मैं आना
इसके लिए एक इलाज उलमा ने बताया अखलाकियात के अंदर, वो ये है कि जब भी तकब्बुर पैदा हो अपने अंदर तो फ़ौरन अपनी बुराइयों को याद करो।
अल्लाह।
जब अपनी बुराइयाँ याद करोगे तो तुम खुद सोचोगे कि जितना मैं अच्छा बन रहा हूँ, इससे ज़्यादा तो मैं अंदर से खुद बुरा हूँ। चुनाचे उस इंसान को फिर तकब्बुर से दूर होने का मौका नसीब हो जाता
जवाद भाई, आपने बहुत बहुत खूब- बहुत खूबसूरत बात की। आपने ये बात की कि इंसान अपनी बुराइयों को याद करे। हम याद कर सकते हैं, अपनी बुराइयों को देख सकते हैं, हमें पता होता है हमारी बुराइयां क्या है अंदर।
है। इंसान सबसे ज़्यादा आगाह अपनी चीज़ से है, सबसे ज़्यादा जो उसे अवेयर रहना चाहिए वो अपने अमाल से रहना चाहिए।
सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह,
आज मुआशरे में परेशानियाँ क्यों हैं? हम अपने से ज़्यादा दूसरे की टो में लगे रहते हैं।
उफ,
ये कैसा है, ये क्यों आया है, ये क्या पहन कर आया है, ये किसका चीज़ लेकर आया है, ये कहाँ से आया है, ये क्यों हंस रहा है।
हाँ।
मुझे अपने ऊपर गौर करना है कि मैं अगर कोई एक्ट कर रहा हूँ किसी महफिल में तो मेरी नीयत क्या है।
क्या है।
तो चुनाचे अगर इंसान अपनी बुराइयों पे गौर करेगा ना तो फिर उसे अच्छाइयों पे तकब्बुर का वक्त नहीं मिलेगा, और बुराइयों पे निगाह करने की वजह से अल्लाह उन्हें मुआफ़ भी फरमा देगा और बुराई अच्छाइयों पे निगाह करने से तकब्बुर से भी बचा लेगा।
सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जवाद भाई सॉरी, मैं आपसे आज एज स्टूडेंट बहुत सारी सवाल कर रही हूँ कि मेरे इस टॉपिक पर मेरी बारहा अपने बुज़ुर्गों से, उलमा इकराम से गुफ्तगू रहती है, ऑफ एंड ऑन स्क्रीन दोनों। यानी कि अगर इंसान अपनी अंदर की बुराई नहीं देख पा रहा तो क्या भी वो कहीं ना कहीं तकब्बुर में ही शामिल होगा कि मैं तो बहुत, I am too good to be bad. होता है ना कि मैं बहुत, मैं तो बहुत उम्दा हूँ, बहुत आला हूँ, अपनी बुराई में क्या, मेरे अंदर कोई बुराई नहीं है।
जी ये ये वही चीज़ है ना कि इंसान अपनी तरफ देखने से माने, देखिए इंसान सेल्फ जजमेंट जितनी अच्छी कर सकता है वो उतना किसी अदर पर्सन को जज नहीं कर सकता। जितना मैं अपने आप को जानता हूँ इतना कोई मुझे नहीं जानता।
सही बात, सही बात है।
चुनाचे इसीलिए इमाम बाक़िर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं हासिबू क़ब्ल अन तुहासबू, अपना हिसाब करो इससे पहले कि तुम्हारा हिसाब लिया जाए। यानी अल्लाह सुब्हानहू व तआला की बारगाह में तो हमें चाहिए कि हम मुहासबा की मंजिल पर आएँ।
अल्लाह।
रात को जब हम बिस्तर पे सर रखें लेटने से पहले तो एक लम्हे के लिए 24 घंटे का एक रिव्यू ले लें कि इस 24 घंटे में कितनों का दिल दुखाया, कितनों का दिल राज़ी किया, कितना अल्लाह के लिए काम किया, कितना अपने लिए काम किया। मैं समझता हूँ डेली की रिपोर्ट अगर हमने मेंटेन कर ली तो क़यामत में हमारा अमाल नामा इंशाअल्लाह सीधे हाथ में मिलने वाला है।
अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। इतनी प्यारी नशिस्त, इतनी प्यारी महफिल। थोड़ी देर बाद इंशाअल्लाह मुफ्ती नूर रहमानी भी हमारे साथ होंगे, हसान भाई भी हमारे साथ होंगे। यहाँ पर छोटा सा वक्फा लेते हैं। बहुत सारे सवाल हैं जो मुझे जाद भाई और नूरी भाई से आज करने हैं। इंशाअल्लाह सर्फ एक्सेल प्रेजेंट्स Baran e Rehmat, powered by Dalda all purse Lifebuoy Karshi. मैं हूं आपकी होस्ट माया खान, कर रही हूं आपका इंतज़ार, बढ़ रहा है अफ्तार का दस्तरखान और इंशाअल्लाह इस वक्फे के बाद होंगे हम आपके साथ। Surf Excel presents Baran e Rehmat, powered by Dalda all purse Lifebuoy और करशी। मैं हूँ आपकी मेज़बान माया खान, कर रही थी आपका इंतज़ार कि कब आप आएंगे, आकर देखेंगे ये दस्तरखान जो सज गया है और इसमें से गरम गरम भाप निकल रही है, जैसे कोई शदीद तकब्बुर का शिकार हो, यानी कि टॉपिक के ऊपर। तो इंशाल्लाह इंशाल्लाह अब अपने जलाल भाई हमारे बना रहे हैं मज़ेदार सा खाना। और क्या अब नेक्स्ट स्टेप पे बहुत से तो प्यारा लग रहा है माशाल्लाह से, माशाल्लाह।
ये तो डन हो गया। और अब हमने दोबारा से डालडा कुकिंग ऑयल ऐड किया और उसके बाद दूसरी तरफ हमने जो रेसिपी आपको बताई थी नोट नूडल्स की, तो वो भी तकरीबन तैयार है यहाँ पर, ठीक है।
ठीक है, ठीक है, हम्म हम्म जी जी
आपने जो बेशमल सॉस, जो वाइट सॉस जो आपने बनाना है, फ्लावर, मिल्क और नटमेग पाउडर जो जायफल पाउडर होता है, ठीक है, वो ऐड करके आपने उसको अच्छी तरह से पकाना है और उसके अंदर फिर नूडल्स ऐड करने और फिर सॉल्ट, पेपर और चिकन क्यूब और चिकन पाउडर नोर का आप वो इस्तेमाल करेंगे और ये इस कंसिस्टेंसी में विद चिकन आपका ये नूडल्स जो है अल्फ्रेडो रेडी हो जाएंगे, ठीक है जी।
जी, जायफल, ओके, हम्म ठीक है। आपने इसमें डाल दिए हैं नूडल्स?
नूडल्स मैंने इसमें डाल दिए।
अच्छा बन गए, अच्छा ओके।
तो अब इस इस जगह पे हमने गार्लिक एंड जिंजर, अदरक और लहसुन को जो है बारीक काट कर शामिल किया।
Ginger, okay ओके,
और अब मैं बना रहा हूँ राइस, वेजिटेबल राइस, ठीक है जी।
vegetable rice, अच्छा इसके साथ जलफ्रेजी के साथ ना, ठीक है जी,
जी राइस मैंने बॉईल कर लिए थे, हाँ जी राइस मैंने बॉईल कर लिए थे। अब अदरक लहसुन को जस्ट कुक करूँगा और कुक करने के बाद मैंने पीछे देखें तो आप कैप्सिकम, ग्रीन अनियन और अनियन, रेड अनियन <coughs> ये हमने काट के रख दिया।
हम्म बिल्कुल, यस, अनियंस, ठीक है
अब इसमें आप चाहें तो कैबेज और कैरेट और जो भी vegetable like mushroom, olives and all, जो रॉ ईटेबल वेजिटेबल्स हैं आप वो इसमें शामिल कर सकते हैं।
ठीक है ठीक है ठीक है, हाँ डाल सकते हैं, गाजर भी डाल सकते हैं अगर आपको चाहिए, पसंद है तो, या
हाँ, जो भी वेजिटेबल आप शामिल करना चाहते हैं वो चॉप्ड और जूलियन काट कर आप इसमें ऐड कर दें और फिर उसके बाद राइस के साथ इसको कुक करें, जस्ट सीजन करें salt, pepper and chicken powder के साथ और इसको फिर that's it, सर्व करें।
डाल दें, बिल्कुल सही। क्या बात, ज़बरदस्त। तो मेरी एक फरमाइश है कि ये खाना गर्म रह सकता है ना, अगर हम अवन में रखेंगे तो गर्म हो जाएगा ना।
हम्म बिल्कुल रह सकता है, बिल्कुल रह सकता है।
और वो समी भाई आप कह रहे थे ना स्टेक बनाने के लिए, आप स्टेक बना सकते हैं क्योंकि अवन काम करता है माशाल्लाह हमारा। मैंने कहा बिल्कुल, समी भाई कह रहे थे मैं सबके लिए स्टेक बनाने का प्लान है, लेकिन मुझे यहाँ पर मैं बना सकूँगा, अवन अगर ऑन है बिल्कुल बना सकते हैं, क्यों नहीं बना सकते, हम खाएंगे।
अच्छा, समी भाई स्टेक बना रहे हैं, क्या बात है। हाँ हाँ बिल्कुल बना सकेंगे। हमारे हमारे बारान रहमत के इस सेट के इस किचन के अंदर आप सब कुछ बना सकते हैं, हर चीज़ अवेलेबल है।
क्या बात है, हर चीज़, thank you. वो बहुत ज़्यादा शुक्रिया अदा कर रहे हैं और कह रहे हैं इंशाल्लाह मेरे लिए वो दो स्टेक्स बनाएंगे।
Thank you very much.
अब इतनी तारीफ मैंने कर दी है ना, बस हाँ डन हो गया, बिल्कुल सही हो गया।
बस ठीक है, डन। तो हम।
है। रमज़ान रमज़ान रमज़ान।